हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आज हम आपको परवल की मिठाई बनाना बताएंगे। आप जैसे मार्केट का खाते हैं वैसे ही सेम मैंने परवल की मिठाई बनाई बनाई है। वही स्वाद है और देखने में भी वैसा ही है। इस तरह से मैंने चार परवल ले लिए हैं और उसको मुझे छील लेना है, अच्छे से छील लेना है। मेरे वीडियो पे नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी। जो जो हम वीडियो बनाएंगे वो वो आपके पास पहुंचती रहेगी। मैंने परवल को छील लिया है। इस तरह से आपको सारे परवल को छील लेना है और उसको बीच में एक कट लगाएंगे आप, जैसे आप कलौंजी बनाते हैं उस टाइप का। परवल को एक बीच में कट लगा के, एक चीरा लगा के और उसके जितने बीज होते हैं धीरे धीरे करके निकाल लें ताकि वो टूटे ना। निकल जाते हैं आसानी से। इसके सारे बीज आप निकाल लीजिए एक एक करके, एकदम उसको खाली कर दीजिए। आप ये देख रहे हैं कि मैंने इस तरह से सारे बीज को निकाल दिया है। ये एकदम मार्केट जैसा बना था। आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स में बताइएगा कि कैसी बनी थी परवल की मिठाई। ये देखिए मैंने सारा खाली कर दिया है। अब मैंने इसको एक कटोरे में गर्म पानी लिया है, गैस पे रख दिया है। अब उसको हम मीडियम फ्लेम पे पाँच मिनट तक पकाएंगे। और ये मैंने थोड़ा सा मीठा सोडा डाल दिया है ताकि जो इसका कलर है वो ग्रीन जैसा बना रहे, उसका कलर अलग ना हो, इसीलिए मैंने इसमें थोड़ा सा मीठा सोडा डाल दिया है। और इसकी ये उबल गया है, मैंने इसे पानी से निकाल दिया है। और उसको हल्के हाथों से हम जितना पानी एक्स्ट्रा है हल्के हल्के हाथ से निका दबा के निकाल देंगे। बहुत हल्के हाथ से दबाना है, तेज़ से नहीं दबाना है। जितना पानी निकल पाए आप निकाल दीजिए। और ये चीनी की चाशनी मैंने बनाई है। ये मेरा रसगुल्ले का सीढ़ा बचा हुआ था, चाशनी बचा था, मैंने उसको थोड़ा सा गाढ़ा कर लिया है। आप चीनी डाल के बनाएं। और थोड़ा सा चीनी डाल के डालने के बाद थोड़ा सा गाढ़ी चाशनी हो जाए तब उसमें आप ये डालें। इसको भी तीन से चार मिनट तक पका लें उसी सीढ़े में, ताकि जितना चीनी हो उस उसके अंदर आ जाए, परवल के अंदर सारा सीढ़ा हो जाए। ये मैंने लड्डू लिया है और एक पेड़ा था, मैंने दोनों को मिक्स करके इसमें भरना है। आप खोआ भी ले सकते हैं, मेरे पास लड्डू था, पेड़ा था, मैंने दोनों को मिक्स करके और परवल में मैंने भर दिया है। आप खोआ ले सकते हैं।
आप इसमें खोआ भर सकते हैं। मैंने खोआ नहीं भरा है, मैंने इस तरह से लड्डू था, पेड़ा था, दोनों ही भर दिया है। इस तरह से आपको सारे परवल में भर देना है। जैसे आप कलौंजी भरते हैं, कलौंजी का मसाला, उसी तरह आप परवल में भर दीजिए। और ये देखिए मैंने ये परवल में भर दिया है और ये कितना अच्छा लग रहा है, जैसे एकदम बाज़ार जैसी मिठाई है। पाँच सौ रुपये वाली मिठाई आप घर पे ही बना सकते हैं बहुत सस्ते दामों पे। और ये देखिए मेरा परवल की मिठाई तैयार हो गई है। अब इसमें हम ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं आप। मैंने इसमें चेरी लगा दी है। आप ड्राई फ्रूट लगा सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें चेरी लगा दी है। और ये देखिए मेरा परवल की मिठाई तैयार हो गई है। ये बहुत ही स्वाद, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट्स में बताइएगा कि इसके खाने का स्वाद परवल जैसा था कि एकदम मिठाई जैसे अलग ही स्वाद थी। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। अपने फैमिली में और फ्रेंडों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। ऐसे मेरी वीडियो पे बने रहें। धन्यवाद।